Virat Kohli रच देंगे इतिहास। आपको बता दें कि अगर Virat Kohli T twenty series जो चल रही है अफगानिस्तान के खिलाफ, पहले मुकाबले में नहीं खेले, दूसरे मुकाबले में ठीक ठाक परफॉर्मेंस था, काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से खेल रहे थे, लेकिन तीसरे मुकाबले में अगर उनके बल्ले से छः रन आ जाता है तो वो इतिहास रच देंगे। एक ऐसा इतिहास रचेंगे जो कि एक भारतीय खिलाड़ी के रूप में पहले भारतीय खिलाड़ी बनेंगे जो कि ये कारनामा करेगा। और जिस तरीके से Virat Kohli परफॉर्मेंस करते हैं, अनेकों रिकॉर्ड बनाते हैं ध्रुव, और उन्होंने इतिहास रचा है भारतीय टीम में खेल के और भारत के लिए तमाम योगदान भी दिया है।
बिल्कुल
लेकिन आज का मुकाबला काफ़ी अहम है और मुझे लगता है छः रन वो तो बहुत आसानी से बना लेंगे। उनके घरेलू मैदान बेंगलुरु में मुकाबला होने वाला है, तो ना सिर्फ छः रन कोई बड़ी बात नहीं होगी कि उनके बल्ले से सेंचुरी आ जाए।
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा। Virat Kohli one of the finest batsman है Team India के इस टाइम पे, और जिस दिग्गज खिलाड़ी ने, इस दिग्गज खिलाड़ी ने जितनी रिस्पेक्ट कमाई है हाल फिलहाल में, जितनी अच्छी परफॉर्मेंसेस दिखाई है ओडीआई वर्ल्ड कप में जो क्रूशियल पारियां खेली है, चाहे वो हाफ सेंचुरी कह लीजिए या चाहे वो सेंचुरी कह लीजिए फोर्टी नाइन, तो कहीं ना कहीं Virat Kohli ने कंसिस्टेंसी दिखाई है।
बिल्कुल। बिल्कुल
और अब ये दिग्गज खिलाड़ियों में से एक है जो सिर्फ और सिर्फ अब रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं बाकी सारे दिग्गज खिलाड़ियों के, सचिन तेंदुलकर के कह लीजिए, और अब क्रिस गेल का भी रिकॉर्ड तोड़ देंगे।
बिल्कुल। किरोन पोलार्ड का रिकॉर्ड तोड़ देंगे।
बारह हजार रन कंप्लीट करना टी ट्वेंटी I में कोई भी मजाक की बात नहीं होती।
बिल्कुल बिल्कुल
आपको टीम में जगह, आपने अपनी जगह बना के रखी टीम में उतनी लंबी पारियां खेलने के लिए, बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल
और ये अगर Team India में जितने भी बैट्समैन, अगर आप जितने भी बैट्समैन को देखो तो अगर आप ऐसे बड़े बड़े रिकॉर्ड्स की बात करते हो तो Virat Kohli का नाम सबसे आगे आता है।
सबसे ऊपर आता है, बिल्कुल।
और छह रन की बात है तो ऑब्वियसली थर्ड टी ट्वेंटी I में Virat Kohli जब उतरेंगे तो छह रन तो उनके बल्ले से आएंगे ही।
आसानी से आ जाए,
बट then again वही एक क्वेश्चन है कि अगर यही छह रन रोहित शर्मा को चाहिए होते तो शायद बड़ी बात हो जाती, क्योंकि रोहित शर्मा की हाल फिलहाल में फॉर्म अच्छी नहीं रही है।
फॉर्म खराब है।
रोहित शर्मा Virat Kohli दोनों ने ही एक साल बाद वापसी करी और ऐसे में वापसी सिर्फ और सिर्फ Virat Kohli की हुई है, क्योंकि Virat Kohli ने एक इंटेंट भी दिखाया, 29 रन की पारी खेली थी, लेकिन एक अच्छी पारी खेली थी और पिटाई करी थी।
बिल्कुल स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छा था, एक सौ इक्यासी के स्ट्राइक रेट से खेल रहे थे।
बिल्कुल
और आपको बता दें कि Virat Kohli का ग्यारह हज़ार चौरानवे रन पूरा हो गया है टी ट्वेंटी मैचेस में। अगर छः रन बना लेंगे वो इस अफगानिस्तान के आखिरी सीरीज के आखिरी मुकाबले में, तो कहीं ना कहीं वो पहले भारतीय बन जाएंगे जिनके बल्ले से बारह हज़ार रन पूरे हुए। और साथ ही साथ किरोन पोलार्ड, क्रिस गेल और शोएब मलिक के टीम में शामिल हो जाएंगे, यानी कि उनके लिस्ट में आ जाएंगे। ये तीनों खिलाड़ियों ने भी बारह हज़ार से ज़्यादा रन बना चुके हैं।
बिल्कुल, पोलार्ड, क्रिस गेल, ये कितने बड़े बड़े खिलाड़ी हैं ये अपने देश को लिए।
बिल्कुल दिग्गज है टी ट्वेंटी के,
बिल्कुल टी ट्वेंटी I में इन खिलाड़ियों को तो सभी जानते हैं, मेरे को लग रहा है ना सिर्फ उनके देश के फैंस, ना सिर्फ इंडियन फैंस, बल्कि cricket फैन अगर जहां भी है तो उन्होंने पोलार्ड का नाम, क्रिस गेल का नाम सुना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल सुना ही होगा,
अब Virat Kohli का भी नाम ऐसा ही होने वाला है, क्योंकि जब आप ऐसे लोगों के रिकॉर्ड तोड़ोगे तो आपका भी नाम ऑब्वियसली फेमस होने वाला है। ये तीसरा टी ट्वेंटी I मुकाबला Virat Kohli के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, छह रन जैसे कि कहा। बट then again मेरे को लगता है रिकॉर्ड जितने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहते, वो प्लेयर टीम में कॉन्ट्रीब्यूट क्या कर रहा है वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है।
वो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है।
और हम तो चाहते हैं Virat Kohli ना सिर्फ इस मैच में, ना सिर्फ इस सीरीज में, बल्कि in fact T twenty world cup 2024 में भी जो कसर रह गई ओडीआई वर्ल्ड कप में वो पूरी करके जाए और टीम के साथ मौजूद रहे, क्योंकि उनकी एक्सपीरियंस, उनकी बैटिंग कोई उनकी बैटिंग जो है टीम को बहुत ज़रूरत है उनकी एक्सपीरियंस की।
बिल्कुल पूरी कर दें। बिल्कुल बिल्कुल ध्रुव, Virat Kohli के साथ साथ निगाहें rohit sharma पे भी होने वाली है।
बिल्कुल।
उम्मीद यही रहेगी कि इस मुकाबले में जो उनका बैड लक था, खराब परफॉर्मेंस था, वो ख़त्म हो जाए और सीरीज़ के आखिरी मुकाबले में वो अपना खाता खोल दें। पूरे एक साल से ज़्यादा हो गए हैं उनको T twenty world cup matches के लिए, तो कहीं ना कहीं उनका खाता खोलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और Virat Kohli तो फॉर्म में है, जिस तरीके का परफॉर्म कर रहे थे वो दूसरे मुकाबले में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे, बहुत तेज़ी से रन बनाए और बहुत अच्छा स्टार्ट दिया था भारतीय टीम को।
बिल्कुल, और साथ ही साथ इस तीसरे टी ट्वेंटी आई में जितने भी रन बने Virat Kohli इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि टी ट्वेंटी आई के लीडिंग रन स्कोरर में भी Virat Kohli नंबर वन पे, नंबर दो पे rohit sharma, तो एक वो रिकॉर्ड भी इनके नाम ही है।
बिल्कुल बिल्कुल
देखिए एक साल से नहीं खेले, लेकिन एक साल ना खेलने के बावजूद भी टॉप पर बैठे हुए हैं Virat Kohli और कमबैक तो कमाल का था ही।
कमबैक तगड़ा था।
हालांकि मैं देख रहा था कि थोड़ी लंबी पारी खेलेंगे, क्योंकि Virat Kohli जब ग्राउंड पे उतरते हैं तो ऐसा लगता है कि एक हाफ सेंचुरी या सेंचुरी ग्राउंड पे आ चुकी है।
बिल्कुल।
तो उनसे एक्सपेक्टेशंस ही ऐसे है, क्योंकि उन्होंने अपने आप को प्रूव ही ऐसे करा है कि वो लंबे रेस के घोड़े हैं, वो वहां पे सामने बॉलर्स को और टीम को परेशान करते हैं कि अब मुझे आउट करके दिखाओ। लेकिन टी ट्वेंटी आई में अब Virat Kohli ने एक नया इंटेंट दिखाया, वो स्ट्राइक रेट वाला, वो जो पिटाई वाली बात है, नवीन उल हक को बहुत तगड़ा शॉट मारा था उन्होंने, अच्छी पिटाई करी थी उनकी, हैरिस रऊफ को जैसा शॉट ऑफ द सेंचुरी मारा था, वैसे ही नवीन उल हक को एक चौका मारा था, वो हालांकि छक्का जाने वाला था, लेकिन Virat Kohli बहुत अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं एंड एक साल बाद वापसी के बावजूद इतने रिकॉर्ड्स तोड़ रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल
एक तो आपने बता दिया दिव्यांशु की बारह हजार वाला लीडिंग रन स्कोरर पे भी अभी भी मेंटेन्ड है Virat Kohli और शायद ही उन्हें छूने वाला अभी कोई बल्लेबाज आसपास होगा।
Virat Kohli बिल्कुल, और जिस तरीके से कमबैक किया Virat Kohli का इंटेंट और माइंडसेट बिल्कुल अलग अलग दिखा। जहां पे वो बल्लेबाजी करते हैं 130 140 के स्ट्राइक रेट से खेलते हैं, दूसरे मुकाबले में पूरे एक साल से ज़्यादा के बाद उन्होंने वापसी की और उनका इंटेंट और माइंडसेट ध्रुव बिल्कुल अलग, 181 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर रहे थे और बहुत शानदार पारी था, मतलब स्टार्ट बहुत अच्छा था।
बिल्कुल
ये बात अलग है, आपने भी जैसे कहा कि सबके मन में ये था कि लंबी पारी खेलेंगे, लेकिन छोटी सी पारी थी, लेकिन काफ़ी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की।
बिल्कुल बिल्कुल छोटी पारी थी लेकिन इनफ थी फैंस को बताने के लिए और लोगों को मुंह बंद करने के लिए जो उनकी फॉर्म पे सवाल उठा रहे थे।
बिल्कुल अच्छा स्टार्ट दिया था। हाँ।
बाकी आप अपना ओपिनियन इस बारे में बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan sports. Like share subscribe Toofan sports.